बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 61 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 61 है वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलिंग। इससे पहले हमने एक्सेप्शन हैंडलिंग भी डिस्कस की है और हमने कंसोल कंट्रोल हैंडलर्स भी डिस्कस किए हैं। एक्सेप्शन हैंडलिंग के अंदर हमने देखा है कि हम एक्सेप्शंस को हैंडल करते हैं और कंसोल कंट्रोल हैंडलिंग के अंदर हमने देखा है कि हम एक फंक्शन फंक्शन या हैंडलर बना के रख सकते हैं और जब भी कोई कंसोल का इवेंट आकर होता है तो उसके अगेंस्ट एक हैंडलर जो है वो एग्जीक्यूट होता है। वहाँ पे ट्राई और एक्सेप्ट वगैरह हम यूज़ नहीं करते। वेक्टर्ड एक्सेप्शंस जो हैं ये भी इन दोनों चीज़ों का मिक्स है। इसके अंदर भी आप हैंडलर्स बना सकते हैं और जब भी कोई एक्सेप्शन आकर होगी रादर देन कि आपकी वो स्ट्रक्चर्ड एक्सेप्शन एग्जीक्यूट हो, आपका वो हैंडलर जो है एग्जीक्यूट होगा। यानी कि जो आपका हैंडलर फंक्शन है उस पर डायरेक्ट एग्जीक्यूशन होगी। आप एक हर जो भी एक्सेप्शन है उसके लिए एक फंक्शन बना सकते हैं और जो ही वो एक्सेप्शन अकर होगी डायरेक्टली उस फंक्शन की एग्जीक्यूशन हो जाएगी। आपको उस फंक्शन को जस्ट विंडोज़ के पास रजिस्टर करना पड़ेगा, जिसके लिए एक set of APIs window provide करती है। जो विंडोज़ का अपना तरीक़ेकार है वो ये है कि जब भी कोई एक्सेप्शन अकर होती है, for example division by zero हो गया या इनवैलिड इंस्ट्रक्शन हो गई, पेज फॉल्ट हो गया, कोई भी अगर एक एक्सेप्शन अकर होती है तो विंडोज़ क्या करती है, विंडोज़ सबसे पहले वेक्टर एक्सेप्शंस को देखती है, यानी कि वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर्स को चेक करती है कि उसके पास कोई वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर्स जो हैं वो रजिस्टर हुए हुए हैं। अगर वो रजिस्टर नहीं हुए हुए तो फिर वो स्ट्रक्चर्ड एक्सेप्शन हैंडलर्स के पास जाती है और उसके अंदर भी आपको पता है कि एक स्टैक होती है, पहले स्टैक के अंदर जो टॉप पे होता है उसको वो देखती है, अगर वो कह देता है कि आगे अगले को पास कर देता है एक्सेप्शन तो उस केस के अंदर वो स्टैक को अनवाइंड करती है और जो भी चेन होती है वो पूरी ट्रेवर्स करती है। इसी तरह वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर्स की भी चेन जो है वो बनाई जा सकती है। तो वेक्टर एक्सेप्शन हैंडलर का हमें एडवांटेज क्या है? इसका एडवांटेज एक सबसे बड़ा ये है कि आपको वो ट्राई का जो आ, आ, एक कंस्ट्रक्ट हमने पहले यूज़ किया था और कैच का साथ कंस्ट्रक्ट यूज़ किया था, उस कंस्ट्रक्ट की आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ती। आप उसके बगैर एक सिंपलर, एक ज़्यादा मॉडुलर तरीके से एक सिंपल सा एक फंक्शन बना के एक्सेप्शन को हैंडल कर सकते हैं।
और इस लिहाज से जो वेक्टर एक्सेप्शन हैंडलिंग है वो कंसोल कंट्रोल हैंडलर्स जैसी ही एक तरह की चीज़ है कि इसके अंदर आप फंक्शंस बना के एक्सेप्शंस को हैंडल कर सकते हैं। फिर विंडोज़ एक सेट ऑफ एपीआईज प्रोवाइड करती है जिसके मदद से आप वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर्स को जो है वो मैनेज कर सकते हैं। हम उस एपीआई को डिस्कस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहली एपीआई जो है that is add vectored exception handler. जिस तरह हमने उसके अंदर देखा था कि एक फंक्शन यूज़ हो रहा था जिसकी मदद से आप कंसोल एक्सेप्शन हैंडलर को रजिस्टर कर सकते थे। यहाँ पे फंक्शन का नाम है add vectored exception handler. Add से ये पता चल रहा है कि आप एक से ज़्यादा एक्सेप्शन हैंडलर्स जो हैं उनको ऐड कर सकते हैं। और इधर यहाँ पे दो पैरामीटर्स हैं, फर्स्ट हैंडलर और वेक्टर्ड हैंडलर। फर्स्ट हैंडलर ये एक अनसाइंड लॉन्ग है। फर्स्ट हैंडलर से आप ये स्पेसिफाई कर रहे हैं कि ये जो आपका हैंडलर है ये सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा। फर्स्ट हैंडलर की जो वैल्यू है अगर से ये नॉन ज़ीरो है तो इसका मतलब है ये इंडिकेट करता है आप चाहते हैं कि आपका जो वेक्टर हैंडलर है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट हो। जब विंडोज़ पूरी चेन को ट्रैवर्स करती है तो चेन के अंदर सबसे टॉप के ऊपर आपका हैंडलर पड़ा हो। और अगर आपने इसकी वैल्यू ज़ीरो रखी है फर्स्ट हैंडलर की तो इस केस के अंदर जो विंडो है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो आपके फंक्शन को सबसे पहले एग्जीक्यूट नहीं करेगा। किस तरह से एग्जीक्यूट करेगा? जिस ऑर्डर के अंदर आपके फंक्शंस ऐड हुए हैं। अगर इसके बाद कोई और ऐसा फंक्शन ऐड हो जाता है जिसका भी फर्स्ट हैंडलर ज़ीरो है और और भी ऐड होते हैं, तो वो जिस ऑर्डर के अंदर वो ऐड हो रहे हैं उस ऑर्डर के अंदर वो एग्जीक्यूट होगा। और यहाँ पे आप देखें कि ये फंक्शन जो है अगर फेल हो जाता है तो ये आपको क्या रिटर्न करता है? ये आपको नल रिटर्न करता है। नल रिटर्न करने का मतलब है कि ये एक्सेप्शन हैंडलर को ऐड नहीं कर सका किसी वजह से। और अगर ये सक्सेसफुल होता है तो उस केस में जो इसने वैल्यू रिटर्न किया है that is handle to the vectored exception handler, यानी कि ये इस वेक्टर एक्सेप्शन हैंडलर को हैंडल करने के लिए भी एक हैंडल चाहिए, यानी कि विंडोज़ का एक ऑब्जेक्ट है। आप देखा है विंडोज़ के जितने भी रिसोर्सेज हैं वो हैंडल्स की मदद से जो है मैनेज किए जाते हैं। तो जो एक्सेप्शन हैंडलर है उसका एक ये हैंडल है, ये हैंडल रिटर्न होता है। आप इस हैंडल को कहीं सेव कर लें किसी वेरिएबल में, आगे चल के इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। और आपने अगर इस एक्सेप्शन हैंडलर को अब यूज़ नहीं करना, किसी वजह से आपने इसको रिमूव कर देना, तो उसके लिए जो आप एपीआई यूज़ कर सकते हैं वो रिमूव वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर। इस एपीआई की मदद से आप इस एक्सेप्शन हैंडलर को रिमूव कर सकते हैं। विंडोज़ को कैसे पता चलेगा किस एक्सेप्शन हैंडलर को रिमूव करना है? जो हैंडल रिटर्न हुआ था, जिसको आपने सेव कर लिया कहीं, वो हैंडल आप इस एपीआई को स्पेसिफाई करेंगे, इस फंक्शन को स्पेसिफाई करेंगे और आपका हैंडलर जो है वो रिमूव हो जाएगा। अब हम ये देखते हैं कि जो आपका वेक्टर हैंडलर है, यानी कि आपका जो फंक्शन है जो एक्सेप्शन को डायरेक्टली हैंडल करेगा, उसको आप किस तरीके से लिखेंगे। अभी हमने देखा है ऐड वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर की जो एपीआई है उसकी मदद से आप उसको ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने उसको ऐड किया तो उसको सही तरह से लिखना भी ज़रूरी है और उसके अंदर कुछ कोड होनी चाहिए जो कि आपकी उस एक्सेप्शन को हैंडल करे। तो उसको लिखने का क्या तरीक़ेकार है उसको यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो वेक्टर हैंडलर आपने बनाया, इसका नाम जो भी आप रखें, इसके एक पैरामीटर है एक्सेप्शन इन्फो। ये वही स्ट्रक्चर है जो हमने प्रीवियसली एक्सेप्शंस के अंदर डिस्कस किया था। इस स्ट्रक्चर के अंदर एक्सेप्शन से रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होती है, इसकी डिटेल आप एमएसडीएन के अंदर देख सकते हैं। ठीक है, तो ये एक्सेप्शन पॉइंटर स्ट्रक्चर है, इसका हमने कुछ स्ट्रक्चर प्रीवियसली डिस्कस भी किया था। मज़ीद डिटेल एमएसडीएन में से आपको मिल सकती है। और इसको आप मज़ीद एक और एपीआई है गेट एक्सेप्शन इंफॉर्मेशन, ठीक है, इस एपीआई की मदद से भी इस फंक्शन को रिट्रीव कर सकते हैं इन केस जब भी कोई एक्सेप्शन आकर होती है। और फिर ये जो आपने वेक्टर हैंडलर लिखा है, इस वेक्टर हैंडलर के अंदर आपको डायरेक्टली ये स्ट्रक्चर मिल जाता है। इस स्ट्रक्चर के अंदर जो इन्फॉर्मेशन पड़ी हुई है उसको यूज़ करके आप अपनी उस एक्सेप्शन को हैंडल कर सकते हैं। अब जब आपने एक वेक्टर एक्सेप्शन हैंडलर लिखा है तो मज़ीद आपको ये पता होना चाहिए कि उसको लिखने का क्या तरीका है, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपने करनी है उसको आ, लिखते हुए, उसकी कोड लिखते हुए, और क्या ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं करनी, किन चीज़ों का ख्याल रखना। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर है वो बिल्कुल टॉप ऑफ द चेन पे होता है। सबसे पहले वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर ने को कॉल करना है विंडोज़ ने, तो इसलिए वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर को रिटर्न करना और फौरी तौर पे जल्द से जल्द रिटर्न करना ज़रूरी है। उसके अंदर बहुत ज़्यादा कोड नहीं होनी चाहिए, मिनिमल कोड होनी चाहिए ताकि वो जल्दी से जल्दी रिटर्न कर सके। दूसरी चीज़ इसमें समझने वाली ये है कि उसके अंदर कोई ब्लॉकिंग फंक्शन नहीं होना चाहिए। जिस तरह हमने प्रीवियसली अभी देखा है स्लीप का फंक्शन है, तो स्लीप का फंक्शन जो है ये ब्लॉक कर देता है एग्जीक्यूशन, स्लीप का फंक्शन नहीं होना चाहिए। और इस तरह कोई सिंक्रोनाइजेशन के कंस्ट्रक्ट्स नहीं होने चाहिए जिसकी वजह से एग्जीक्यूशन ब्लॉक हो जाती है। तो ब्लॉकिंग फंक्शन कोई नहीं होना चाहिए, क्योंकि ब्लॉकिंग फंक्शन होगा एग्जीक्यूशन इनडेफिनेटली जो है वो रुक जाएगी उसकी वजह से, तो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। फिर इसके अलावा हमने देखा है कि जी जो वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर है वो आपके एक्सेप्शन इंफॉर्मेशन का जो स्ट्रक्चर है उसको एक्सेस करता है, वो एक बड़ा सा स्ट्रक्चर है, तो उसको बस मिनिमल टास्क परफॉर्म करना चाहिए, जल्दी से उस स्ट्रक्चर को परफॉर्म रीड करके उसमें से इंफॉर्मेशन लेके और कुछ फ्लैग्स और कुछ जो भी इनपुट्स वगैरह हैं उनको सेट करके उसको जल्द से जल्द रिटर्न करने की कोशिश करनी चाहिए। फिर वेक्टर्ड एक्सेप्शन हैंडलर जब वो रिटर्न करे तो उसकी रिटर्न टाइप भी है। रिटर्न टाइप से ये पता चलता है कि उसने चेन के अंदर अगली जो एक्सेप्शन हैं उनको यूज़ करना है, जो स्टैक है वो उसने अनवाइंड होना है नहीं होना। वो जो उसकी रिटर्न टाइप्स हैं वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है as compare to structured exception handler. यहाँ पे हम देख सकते हैं वो जो दो इंपॉर्टेंट रिटर्न टाइप्स हैं जिनको हमने पहले यूज़ किया था, एक थी एक्सेप्शन कंटिन्यू एग्जीक्यूशन और दूसरी है exception continue search. Continue execution का मतलब है कि कोई और मज़ीद हैंडलर एग्जीक्यूट नहीं होता और जिस पॉइंट से एग्जीक्यूशन जो है वो एक्सेप्शन हैंडलर पे जाती है उसी पॉइंट से ऑनवर्ड्स एग्जीक्यूशन जो है आ, वो कंटिन्यू होना शुरू हो जाती है। स्टैक के अंदर पड़ा हुआ कोई और एक्सेप्शन हैंडलर जो है वो अनवाइंड नहीं होता, उसको इन्वोक नहीं किया जाता। और दूसरा exception continue search, exception continue search यही है कि जो विंडोज़ है वो अपनी सर्च जारी रखेगा, इस हैंडलर के एग्जीक्यूट होने के बाद जो स्टैक है उसको वो अनवाइंड करेगा, अनवाइंड के अंदर अगला एक्सेप्शन हैंडलर देखेगा, अगर वो भी कहता है कि कंटिन्यू सर्च तो फिर उसे अगला देखेगा, एंड सो ऑन, पूरी चेन को हो सकता है वो ट्रेवर्स करे।